इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Olmecure 40H tablet is a combination of two medicines. यह विभिन्न तरीकों से हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। यदि हाई ब्लड प्रेशर का इलाज नहीं किया जाता है तो आगे चलकर हार्ट अटैक, स्ट्रोक और किडनी फेल होने जैसी समस्याएं हो सकती हैं। You can take Olmecure 40H tablet with or without food. Dose आपकी कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। इसमें डायूरेटिक यानी कि वाटर पिल होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है, इसलिए सोने के चार घंटे पहले इस दवा को लेने से बचना बेहतर रहता है। अगर आप बेहतर महसूस करने लगे हैं तब भी अधिक लाभ के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तेमाल करें। आमतौर पर हाई ब्लड प्रेशर में लक्षण नहीं होते हैं और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका हार्ट अटैक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है। सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट चक्कर आना है। अन्य साइड इफ़ेक्ट में कमजोरी, सिर दर्द, थकान, सीने में दर्द और एडिमा शामिल हैं। बार बार पेशाब आना इस दवा का साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आपको अन्य साइड इफ़ेक्ट का अनुभव हो सकता है, लेकिन अधिकतर दुर्लभ हैं। यह कभी कभी आपकी आंखों में दबाव में वृद्धि कर सकता है और अगर इलाज नहीं किया जाता है तो आंख को स्थायी नुकसान पहुंचा सकता है। आप अपनी दवाओं के साथ आने वाले लीफलेट को ज़रूर पढ़ें और अगर आप साइड इफ़ेक्ट से परेशान हैं या उनमें सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपकी खुराक को एडजस्ट करना या किसी अन्य दवा को ट्राई करना संभव हो सकता है। गर्भावस्था के दौरान या स्तनपान के दौरान इस दवा का सुझाव नहीं दिया जाता है और अगर आपको किडनी या लिवर की बीमारी, हार्ट में समस्या या डायबिटीज है तो आपको इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछना चाहिए। शराब पीना आपके ब्लड प्रेशर को कम कर सकता है और इससे साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।